नए इन्वेस्टर इन्वेस्टर्स हैं जो मार्केट में आए हैं पिछले कुछ सालों में कोविड के बाद तो बहुत ही बड़ा इन्फ्लक्स हुआ तो उनके लिए अगर कुछ एक वर्ड ऑफ एडवाइस हो वो क्या होगा?
देखिए जो इन्वेस्टर आए हैं नए उनसे मेरा बड़ा लगाव रहता है क्योंकि जो छोटे इन्वेस्टर है नए इन्वेस्टर है क्योंकि मैं उसी फ़ील्ड से आया हूँ तो मेरे को लगता है वो मेरे पास्ट है।
हमने जब डाला सुबह कि आप Vijay kedia जा रहे हैं तो बहुत लोगों ने किया कि आप उनको बताइए मिलना चाहते हैं आपसे लोग हाँ। आपसे पूछना चाहते हैं तो बहुत इंटरेस्ट बताइए।
तो दो चीज़ ध्यान रखना चाहिए। ये दोनों मैंने आ, मैंने मेरे ट्विटर पे भी मैंने डाला है। एक तो ध्यान रखना चाहिए बैम्बू ट्री का थ्योरी कि बैम्बू ट्री क्या होता है उसका सीड जब आप बोते हैं तो चार साल तक वो आपको कोई वहाँ पर कुछ एक फूल पत्ती कुछ भी उगाई नहीं होती वो बीज अंदर ही अंदर अपना वो, वो बनाते रहता है। और चार साढ़े चार साल बाद वो अचानक वो उसमें से पौधा निकलता है और पाँचवें साल में चालीस फीट साठ फीट लंबा वो बैम्बू ट्री खड़ा हो जाता है। ये share bazar का पूरा पूरा रहस्य है share bazar का कि वो शेयर नहीं चल रहा नहीं चल रहा है जब वो चलना चालू होएगा ना तो चार साल का पूरा जो है ना वो एक साथ कवर करेगा। तो चार साल तक वो बीज कर क्या रहा था बैम्बू ट्री का? वो नीचे अपनी जड़ें फैला रहा था ताकि वो 40 साल तक 50 साल तक खड़ा रह सके उतने बड़े भार को झेल सके। ये लॉन्ग टर्म का थ्योरी है। और दूसरा सबसे बड़ा थ्योरी लॉन्ग टर्म का जो मैं समझाऊं share bazar में जो लोग शायद इसको मिस करते हैं वो है नो ग्रेविटी जोन। मैं ये बोलता हूँ कि share bazar के इनकम से आप अपने आप को मुक्त करें। share bazar के इनकम पे डिपेंडेंट मत हो। आपके घर खर्चे के लिए या आपकी कोई भी और दूसरे भी जो जरूरतें हैं उनको आप पैरेलल इनकम तैयार करो। चाहे नौकरी से करो या कोई कंसल्टेंसी से करो। उसके उस पर अगर इनकम पर डिपेंड नहीं होगे share bazar के इनकम पे तब आप चौके छक्के मार सकते हो। तब आप लंबा पाँच साल होल्ड कर सकते हो। तो आपको आपके खर्चे हर समय याद रहेंगे कि मेरे को खर्चे
अगर आपको घर चलाने के लिए इनकम जनरेट करना तो आप लंबा नहीं सोचेंगे।
आपको शेयर बेचना पड़ेगा। इसमें एक चीज़ और ध्यान रखना चाहिए कि लोग मेरे को पूछते हैं कि भैया अगर सपोज़ मेरे पास इनकम नहीं है तो मैं फिर कैपिटल कैसे जुड़ाऊं? ये बहुत रैम्पेंट क्वेश्चन बहुत लोग मेरे को पूछते हैं। मैं उसका ये जवाब देना चाहता हूँ कि दो तरीके तो वो बोलते हैं कि अगर मेरे को कैपिटल चाहिए इनिशियल कैपिटल तो मैं ट्रेडिंग करके जुड़ा लेता हूँ। तो मैंने कोट भी डाला है लेकिन लोग पढ़ते नहीं हैं वो उसको एंटरटेनमेंट के हिसाब से पढ़ते हैं। लेकिन मेरे ख्याल से उसके अंदर में मेरा जो अनुभव है छोटा मोटा वो छुपा हुआ है उसके अंदर में मेरे सारे कोट्स के अंदर में। तो उनको दो तरीके से आप इनिशियल कैपिटल जुगाड़ कर सकते हो आप। एक तो हो सकता है कोई दूसरा पैरेलल काम करके बिज़नेस करके कंसल्टेंसी करके नौकरी करके जो भी करके दूसरा तरीका अपने खर्चे को कटेल करके। अगर आप और अगर आप ट्रेडिंग करके अगर आप सोचोगे कि मैं मेरे इनिशियल कैपिटल जुड़ाऊं तो आपकी कैपिटल ज़ीरो हो सकती है। तो आज से अपने खर्चे कम कर दो कि तीन साल के लिए मेरे को बनवास लेने का एक मिनट के लिए। अगर मेरा पाँच हज़ार रुपया महीने का खर्चा है तो मैं तकलीफ़ पाऊँगा और चार हज़ार रुपया बचाऊँगा। एक हज़ार रुपये ये शुरू शुरू का सेक्रीफाइस आपकी लाइफ का ये आपके लिए इनिशियल कैपिटल जुगाड़ कर, करके देगा। वो लोग करना नहीं चाहते।
ना कि ट्रेडिंग और एफ़ वगैरह जो
ना कि ट्रेडिंग है उसमें गारंटी नहीं है उसमें। 99 परसेंट आदमी फेल होते हैं। सेबी बोलती है 90 परसेंट आदमी फेल होता है ट्रेडिंग के अंदर में। मेरे को लगता है 99 परसेंट आदमी फेल होते हैं। उसमें खाली ब्रोकर बनते हैं।
Fantastic advice sir thank you very much for coming धन्यवाद थैंक यू.
Thank you thank you.